नमस्कार दोस्तों, Mind Merge Hub में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग डिस्कस कर लेंगे कि आज का मार्केट कैसा रहा, कैसा बिहेव किया और मंडे कैसा करने वाला है, क्योंकि मंडे दो एक्सपायरी है, एक मिड कैप Nifty का और एक बैंक एक्स का। तो पहले हम लोग शुरुआत करते हैं D I N F I से। तो डी आई आज अच्छा खासा four thousand one hundred and fifty nine crore का बाइंग किया है और एफ आई ने three thousand thirty six crore का सेलिंग किया है। तो अच्छा खासा डिफरेंस है, लेकिन आज मार्केट काफ़ी गिरा है, लगभग एक हज़ार करोड़ का डिफरेंस है, मतलब एक हज़ार करोड़ ख़रीदा है। तो मुझे तो लगता है जैसे मोदी जी ने बोला ना कि अपना जितना भी पैसा है उसका फिफ्टी परसेंट आप शेयर मार्केट में लगाओ, लेकिन मुझे तो लगता है निकाल रहा है शेयर मार्केट से, वो लगा नहीं रहा है, निकाल रहा है। तो अगर आज देख लीजिए चार्ट Nifty का अगर देखें तो गिर ही रहा है। ये आज यहाँ पे ओपन हुआ है, टक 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 नीचे two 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 thirty के आसपास, थोड़ा सा अप गया है सौ पॉइंट, सौ पॉइंट के आसपास। तो ये देखते हैं, देखेंगे अभी। तो ये है। तो अगर bank Nifty की बात करें तो bank Nifty का, Nifty में आज इतना क्यों गिरा, बहुत ज़्यादा गिरा। पहले bank Nifty देख लेते हैं। तो bank Nifty में सबसे ज़्यादा स्टॉक कौन सा गिरा, अगर स्टॉक की बात करें देखेंगे तो इंडसइंड बैंक, तो ये ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट, eighteen point six three percent गिरा है टू थर्टी एट पॉइंट से। तो जबकि इसका कंट्रीब्यूशन वैसे bank Nifty इसके, इसके कारण से नहीं गिरा है, क्योंकि इसका कंट्रीब्यूशन ओनली पाँच परसेंट है, पाँच परसेंट में क्या ही होगा। लेकिन इसके जितने भी स्टॉक्स हैं देखिए, A U bank six percent, Canara bank four percent, I D F C first bank almost four percent, तो ऑलमोस्ट गिरा है। जबकि I C I C I bank positive रहा है, दो पॉइंट से ज़्यादा नहीं रहा है। H D F C bank point three five three five three six percent से गिरा है। तो ये बैंकिंग सेक्टर ऑलमोस्ट गिरा है, काफ़ी हद हद तक गिरा है। इंडसइंड बैंक क्यों गिरा है, क्योंकि इसका कल जो है इसका वो आया था, क्वार्टर टू का रिजल्ट आया था। तो क्वार्टर टू रिजल्ट में ऑलमोस्ट एन पी ए जो है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट, तो ये ऑलमोस्ट सेवन परसेंट है और सेवन परसेंट में ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है टू व्हीलर व्हीकल का। और टू व्हीलर व्हीकल लोग बाग लेता ही है लोन पे, लोन पे अगर ले लिया तो फिर कौन लेता है टू व्हीलर व्हीकल, कौन लेता है लोन पे, मिडिल क्लास और लोअर क्लास। तो वो अगर लेगा तो फिर पैसा वापस करना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि उसके पास खाने के लिए पैसा नहीं है, वो लोन चुकता कहाँ से करेगा। और अभी ये, ये देखिए गैप डाउन ओपन हुआ था इंड, इंडस बैंक, और टक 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 नीचे फिर ऑलमोस्ट अठारह परसेंट उन्नीस परसेंट पे क्लोज हो गया। तो bank Nifty का ये हाल है, लेकिन इसके वजह से ये इंडेक्स गिरा नहीं है।
इंडेक्स किसके वजह से गिरा है? तो इंडेक्स देखिए ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट तो इसके शेयर है, ओनली तीन शेयर, तीन ICICI bank, Kotak bank and Axis bank, only तीन। एक्सिस बैंक थोड़ा सा ज़्यादा पॉजिटिव है टू परसेंट के आसपास, बाकी सब तो निगेटिव ही है। तो ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट शेयर इसके जो इंडेक्स के शेयर है वो निगेटिव है, तो इसके वजह से इतना गिरा है। और बाकी टू थर्टी को देखिए अच्छा खासा मूवमेंट आया, पॉजिटिव मूवमेंट, ये देखिए लगभग पचास हज़ार चार सौ बीस से पचास हज़ार आठ सौ चौरानवे, लगभग पाँच सौ पॉइंट का मूवमेंट आया। तो अगर जो पकड़ पाया होगा पकड़ लिया होगा, अच्छा खासा पैसा कमाया होगा, लेकिन क्या करेंगे। लेकिन एक बात है कि ये आखिर ये कब तक कब तक नीचे गिरेगा। तो अगर मेरा माने तो अच्छा खासा करेक्शन हो गया है। तो कभी भी मार्केट वन डायरेक्शन में नहीं होता है। अगर डे कैंडल में देखेंगे तो डे कैंडल में देखिए कभी भी वन डायरेक्शन में नहीं होता है। ये हो सकता है अभी आने वाले दिन में थोड़ा सा ऊपर मूवमेंट देगा फिर जाके गिरेगा, लेकिन इतना इतना अचानक से देखिए कहीं पे भी नहीं फॉल हुआ है, कहीं पे भी नहीं फॉल हुआ है। हाँ, ऐसे अप ऊपर की तरफ जाता है लेकिन फॉल नहीं होता है। तो अच्छा खासा करेक्शन हो गया। खैर इंडेक्स में तो ऑलमोस्ट अभी आठ परसेंट नौ परसेंट ही करेक्शन हुआ है, लेकिन जाके आप स्टॉक में देखिए जिन्होंने इन्वेस्ट किया है उसका पोर्टफोलियो किसी का फोर्टी परसेंट किसी का फिफ्टी परसेंट, तो ऐसे करेक्शन हो गया है। जबकि इंडेक्स इंडेक्स का ओनली सात परसेंट आठ परसेंट या नौ परसेंट, उससे ज़्यादा करेक्शन नहीं हुआ है। तो करेक्शन तो होना अभी बाकी है, ऑलमोस्ट दस से बारह परसेंट होना चाहिए, क्योंकि अभी जो इंडेक्स है उसका वैल्यू बहुत ज़्यादा चल रहा है। तो इसको बचा के कौन रखा है? बचा के रखा है उसको H D F C, Reliance, Wipro. तो ये बड़े बड़े स्टॉक्स हैं जो कि बचा के रखा है। लेकिन सोचिए अगर ये गिरेगा तो क्या ही हाल होगा इसका, इंडेक्स का। तो आज हम बात करते हैं Nifty का। Nifty का ये डे कैंडल है। डे कैंडल में देखिए कल कैसा, परसों रिवर्स ये हैमर बनाया था, फिर डोजी बनाया और फिर आज इतना अच्छा खासा डाउन साइड का मूवमेंट दिया। तो आज का क्लोजिंग है चौबीस हज़ार एक सौ अस्सी का। अगर पंद्रह मिनट का कैंडल देखें तो लास्ट में अच्छा खासा मूवमेंट दिया है। तो मंडे को हो सकता है ये अपसाइड गैप अप ओपन हो, क्योंकि लास्ट लास्ट में अच्छा खासा बाइंग आया है, तो इसमें गैप अप होने का चांस है। और अगर इसका लेवल की बात करें तो लेवल तो अभी अपसाइड का दिख रहा है, क्योंकि अच्छा खासा करेक्शन हो गया है इसमें। तो पहला पॉइंट, पहला ये रखेंगे चौबीस हज़ार दो सौ, अगर इसके ऊपर रहता है चौबीस हज़ार दो सौ पचास और इसके ऊपर रहता है चौबीस हज़ार तीन सौ पचास, तो ये ध्यान में रखेंगे। और नीचे साइड अगर देखेंगे तो चौबीस हज़ार एक सौ पचास, उसके बाद आज का लो जो लगाया है चौबीस हज़ार पचास या सत्तर, तो ये है आज का लो। तो अच्छा खासा यहाँ पे सपोर्ट है। डे का कैंडल में अगर देखेंगे तो यहाँ पे देखिए तो थर्ड टाइम यहाँ से रिवर्सल लिया है कि कहाँ से चौबीस हज़ार पचास से पचास पे आगे। एक है थर्ड जुलाई को, सेकंड है फिफ्थ अगस्त को और थर्ड है अभी का जो आज का जो रिवर्सल है चौबीस हज़ार सत्तर के आसपास आके ये रिवर्सल लिया है। तो देखेंगे कल पॉजिटिवली ओपन होना चाहिए। और अगर इसका ऑप्शन डेटा की बात करें तो option data out of the money चौबीस हज़ार दो सौ के ऊपर ऑलमोस्ट वन पॉइंट सेवन लाख के आसपास ओ आई कॉल लेटर बैठा हुआ है और चौबीस हज़ार तीन सौ के ऊपर भी one point four six call letter बैठा हुआ है और अच्छा खासा चौबीस हज़ार चार सौ के ऊपर two point one five call letter बैठा हुआ है। और अगर पुट राइटर की बात करें तो इन द मनी घुस के चौबीस हज़ार चार सौ के ऊपर वन पॉइंट टू एट का कॉल लेटर बैठा हुआ है, पुट राइटर बैठा हुआ है। और नीचे की साइड देखें तो चौबीस हज़ार दो सौ के ऊपर अच्छा खासा पुट राइटर बैठा हुआ है एंड चौबीस हज़ार नौ सौ पचास इसके ऊपर भी two point zero nine lakh का पुट राइटर बैठा हुआ है। तो दोनों साइड है तो ज़्यादा चांस है अपसाइड मूवमेंट देने का, क्योंकि यहाँ पे देखिए put writer in the money घुस के बैठा हुआ है और अगर गैप डाउन ओपन हुआ तो सोचिए इसका तो लंका लगने वाला है, लेकिन ज़्यादा चांस है गैप अप ओपन होने का, जिससे कि ये बच जाएगा। देखते हैं मंडे को क्या होता है। Bank Nifty की बात करें तो अच्छा खासा आज फॉल आया है। अगर पंद्रह मिनट का कैंडल में देखें तो, तो कंटिन्यूसली फॉल आ ही रहा है और आज इवनिंग को टू थर्टी के आसपास अच्छा खासा अपर मूवमेंट दिया था। फिर Nifty की बात करें तो ये सेम मूवमेंट, क्योंकि ये फाइनेंस सेक्टर ऑलमोस्ट सेम देता है। मिड कैप अच्छा खासा करेक्शन हो गया। मिड कैप के जितने भी शेयर है ऑलमोस्ट फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट का करेक्शन हो गया है, लेकिन इंडेक्स में उतना नहीं हुआ। इंडेक्स में only seven to eight percent का हुआ है, लेकिन इसके जितने भी शेयर है आप किसी का भी पोर्टफोलियो देख लीजिए ऑलमोस्ट फिफ्टी फोर्टी परसेंट करेक्शन हो गया है पोर्टफोलियो में, सिर्फ इंडेक्स ही नहीं गिरा है। Sensex की अगर बात करें तो ये भी अच्छा खासा डाउन दिया, डाउन मूवमेंट दिया है, seventy five seventy nine thousand four hundred के ऊपर क्लोजिंग दिया है। बैंकेक्स की अगर बात करें तो सेम फाइनेंशियल सेक्टर के हिसाब से वैसा ही मूवमेंट दिया है। और अगर निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी, ये तो वन लाख जाने वाला था लेकिन जा, जाते जाते बच गया। आज almost one point five seven percent से आ, नीचे मंदी में बंद हुआ है। विक्स की बात करें तो आज विक्स भरा हुआ था, ऑलमोस्ट फाइव परसेंट के आसपास बढ़ा है, फोर्टीन पॉइंट सिक्स थ्री हुआ है। एच डी एफ सी आज नेगेटिव में बंद हुआ है। आई सी आई सी आई बैंक आज टू पॉइंट दो पॉइंट से पॉजिटिव में बंद हुआ। लास्ट में ये अच्छा खासा ऊपर हुआ है इसके वजह से, क्योंकि एच डी एफ सी भी बाइंग आया है उसमें, इससे ज़्यादा बाइंग आया है आई सी आई सी आई बैंक में। रिलायंस का अगर देखें तो रिलायंस में कुछ नहीं, नॉर्मल है, तो तेईस पॉइंट से आज लो में बंद हुआ है। और हिंदुस्तान यूनिलीवर अगर आज का टॉप गेनर देखें हम लोग तो टॉप गेनर तो आज का टॉप गेनर ये है थर्मैक्स, ऑलमोस्ट फोर पॉइंट से है। अगर टॉप लूज़र देखें हम लोग तो यही है इंडस बैंक, ये ऑलमोस्ट अठारह पॉइंट से गिरा है। इसका गिरने का कारण वही है, इसका N P A almost seven percent eight percent है। तो इतना सेवन परसेंट तो किसी का प्रॉफिट नहीं होता, सेवन टू नाइन परसेंट अगर प्रॉफिट हो तो वो बहुत अच्छा होता है। और मज़े की बात तो ये है ऑलमोस्ट टू परसेंट इसका क्रेडिट कार्ड में एन पी ए है, क्योंकि क्रेडिट कार्ड से पैसे उठाते उठा लेता है लोग, फिर भर नहीं पाता है उसको, तो वो भी एक समस्या। आदमी के पास खाने के लिए पैसा नहीं है, जीवन यापन करने के लिए पैसा नहीं है, वो क्रेडिट कार्ड का से पैसा निकाल के यूज़ कर लेता है, फिर कैसे भर पाएगा उसको। और बस आज के लिए इतना ही। बाकी अगर आपका कुछ संदेह सवाल हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।